भगवान करते हैं, सुनो किसान, ये लच्मी अगर आप धनवंतरी का पूजन करते हो, धनतेरस का पूजन, सुन्दर कार्तिक के महिने की कृष्ण पक्षी की तुर्योदशी को अगर आप कर रहे हो, तो ये लच्मी भले मेरे साथ बेकुंट में जातर रहे, पर लच्मी का ए दूसरी है, भगवान विश्ण कहते हैं, सुनो किसान, मैं आपको धनवंतरी पूजन का विधान बताते हैं, भगवान कहते हैं, किसान, सुन्दर कृष्ण पक्ष्ण की त्रयोदशी को कार्तिक के महिने में, धनवंतरी देव का पूजन, धनतेरस का पूजन माना जाता है, सुनों किसान, जैसे मेरे हाथ में शंक, चक्र, गदा, पद्म सब धारन करा हुआ हुआ हुँँ, उसी तरह धन मंतरी का सुरूप का यदी आप दर्शन करेंगे, आप धन पंतरी के चित्र कागर दर्शन करेंगे, तो एक हाथ में उनके भी चक्र है, एक हाथ में उनके शंक है एक हात में उनके आउशद ही है एक कलश और भगवान स्वयम नरायन का अंश प्रगठ प्रगठ सुन्दर कृष्ण पक्ष्ण की त्रियोधशी को करति की भूमी पर देशी गाय का गोवर से लीपन करकर अगर गाय का गोवर ना मिले सुन्दर जल से लीपन करकर आप सभी को प्रग्यात होगा कि चोक पूर्ने में कि रांगोली का पर्योग नहीं होता है आप लोगों को मालूम होगा चोक पूर्ने में आटा और हल्दी परग्योग उता है इसमी जब चोक पुरा जाता है भूमी पर जोक पूर्थ Usually care speak ड़ख्वर द्री आटा प्रयोग क्यों होता है उसके उपर एक सुन्दर चौकी, एक चौरंग, एक पाटा रख दिया जा, भगवान विश्नु बता रहे हैं, किसान को धन तेरस के पूजन का बढ़न, और जो भगवान विश्नु ने बताया है, वही पूजन का बढ़न आप से बढ़न कर रहे हैं, तेरस का प्रयोग कर आओ को विश्नु पुराण के सभाव को इसकंद पुरान के सभाव को आप धारन करें, और जो विधान भगवान विश्नु बता रहे हैं उसके हिसाब से उसके अनुसार, आप लच्चमी का पूजन धन्ते दस का पूजन करें, चौकी लगाएं, चौरंग लगाएं, पाट से गिला करकर स्वस्तिक का निर्मान कर गर में अगर चांदी का सिख्का हो अगर चांदी का सिख्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घर का एक का सिख्का दो का सिख्का पांच का सिख्का दस का सिख्का जो भी आपके घर में हो तो क्वाइन लेए महारक उसक का इस्मर्ण करें आटे के साथ दिये बनाएं एक ठाली में एक प्लेट में धखलें घी के दिये बनाएं और उसमें सुंदर बाती को लगा ध्यान दीजिएगा इसमे जो बाती लगेगी वो लंबी बाती लगेगी लच्मी जी की पूज़न में जितनी भी बाती लगेगी वो लंबी लगा अधे गी के दिये लगा दें साथ सातो दियें को परजुलिट कर लें प्रजूलिट कर लें एक दिया तेलका लगा लें तेलका जो दिया लगाया है जहां पर आपने सिट्टा रखा है उसका लेp-tend मतलब आप ईससे बेठ़े हो तो आपका सीधा हार और आपने लगाए हैं वो लच्छमी जी के राइट हैं मतलब आपका लेफ एंड हो गया लच्छमी जी का राइट हैं आपका उल्टा वहां पर सातो दिये जो आपने परजुलित करें हैं प्लेट में रगड़ा हैं सुन्दर थाली जो आपने पूजन के तयार करी है उसमें जल गटे हल्दी की गाठ सुन्दर भाव में उसको रखे जलका पात सुन्दर आनंद से जो क्वाइन चांदी का और देसी क्वाइन आपने जो रखा है उसका जल से पूजन करें लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है पर धनतेरस की पूजन का जो समय है उ प्रदोष कौश करुज़ करें लच्मी पूजन करने के दोनो सिक्कोऌ को उठाले दोनो कौइन जो चंदी का सिक्का है और देसी कौइन प्रूथा कर उसерхणी असको रखा कर उस पर जो कलेवा है मौली है नाड़ा है उसको लच्छा है उसको लपेटना प्रारम करें, और शकी लपे में उसको रख लें फिर वापिस उस पर जल का चिटा देकर उसका पूजन करें हल्दी रोली मौली चंदन आधिक लगाकर सुन्दर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लच्मी के ऊपर जो दो सिक्के रखे है उनका पूजन करें साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गणेश जी का भी स्मरण करते हैं रिद्धी सिद्धी के दाता श्री गणेश जी महराज आप हमारे यहां पर सदा माता लच्मी को लेकर कुवेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान रहें नारायन को लेकर सद चावल छोड़ते जाएं और बाबा से बिंती करते जाएं माता लच्मी से निविधन करते जाएं भगवान शिव का इस्मरण करें माता लच्मी का इस्मरण करें रिद्धी के दाता बागवान श्री गणेजी महराज का इस्मरण करें छोड़ते जब चावल पून छोड़ है पिली उसमें पत्ते नहीं हुburg किसी भी ब्रच पर डली देती हो अमर पेल कैलाती है यह अमर भेल कि लचमे पूजन में सम्रध्धी के लिए मकान के महरत के समय पर गरिह प्रवेशि के समय पर बहुत कार्ण यह अमर भैल को पानी की जरुवत भी नहीं पड़ती, आप रूप किसी वरक्ष पर डाल दी जाए, वो अपने आप फलती चली जाती है, उसी तरह हमारे यहां भी हम भगवान से यही प्रात्ना करते हैं, जैसे अमर बेल बिना पानी पड़े भी, किसी भी वरक्ष पर डाल दी जाए, पनपत को संदर जो भी नीश्तों मेहात न हग भी ली जिह और मता लच्मी के ऊपर उसे चड़ाना परारण कर दीजिए, साथ बार पिसी है को सिक्कों पर चड़ा दें अपनी मनों कामना करकर अपने मता लच्मी को बिड़ाजमान करने के है, जब हल दी पौन चड़ जाए, हात मे कुंकू ले लित रहो ला ले लित इस को भी मातली नखि टार इसके पर सुंदर जो भी घर में मीष्ठान रहो नहीं हो शक्र हो बुड़ हो मिश्री हो जो भी आपके पास में हो खड़ी सक्कर हो वो भगवान को माता लच्मी को भोग रख दीजिए अगर कुछ मीठा बना हो तो मीठा रख दीजिए माराज घर में संपूर्ण पूजन करकर आपके घर में जो देवालाई में भगवान बेठे हैं उनका भी पूजन करिये पूजन करने के पश्चाद आप माता लच्मी से निविदन करिये है मा आप हमारे सदा विराजमान हो आज दंते रस्य रूप चवदस अमावस्या एकम और दू पूजन करने के बाद जो साथ दिये आपने प्लेट में रखे हैं थाली में रखे हैं पूजन के लिए घी के उन सातों दियों से माता लच्मी की आरती उतारी है कि उन सातों दियों से माता लच्मी का पूजन करिये है माता लच्मी से विंती करिये है मा हम आपके पुत्रे हैं मा आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो बहुत तश्ट है बहुत दुखी है पर भगवान शिव पर विश्वास करकर कुबेर भंडारी पर कुबरेश्वर महादेयो पर विश्वास करकर भगवान नरेन के सुन्दर पर विश्वास करकर मा भगवान शंकर का अनुमोधन करकर है मा आप हमारे घर में विराजमान हो मा आप हमारे मार्ग को हमारे घर को हमारे घर के रस्ते को हमारे घर के द्वार को आप भूल गई हो मा है बेभव लच्मी है धन लच्मी हे संतान लच्मी, हे मा लच्मी, हे धानने लच्मी, आप हमारे घर में विराजमान, साथ दीप जो परजुलित करें हैं, उससे माता की आर्ती उतारिए, फिर माता को जोली पसार कर, प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो, जब जोली पसार कर प्रणाम करें, जोली को अपनी और राले और मता को नमन करकर जो साथ दिये आपने लगाए हैं उन साथ दिये को अलग-अलग इस्थान पर ले जा कर जैसे घर के हौल में एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्हमी रखते हो उस स्थान पर एक घर के द्वार के पास में एक तुलसी के क्यारे के पास में ऐसे अलग अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया गी एक भगवान का जहां पूजन हुआ है लच्छमी की जहां राद न करी एक दीप वहां पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में पिर कहेंगे तेल का दिया माता लच्छमी के उल्टे हाथ पर और घी का दिया माता लच्छमी के सीधे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा जहां तेल का दिया रखाएगा हो जहां आपका उल्टात हो कामाताजी का सिधा हो गया है माता कैस्त्ता है मृतलच्मि स्निविधन कर धी हे महा है महां से मिनत् ИВы कर भान जूआ के साथ श्रव रहाजमान मध्य नरेनके साथ में हमारा सदा विराजमान हो मा ऐसी कृपा कर दी महाराजा मा से विंती करकर बड़ा उस्साह बड़ा उमंग बड़ा आनंद रखना ये भाव रखना घर में भगवान विश्नु कहते हैं किसान से है किसान आपने अगर धन्वंतरी की पूजन करिए धन्तेरस की पूजन करिए है कोई वस्तु कोई सामगरी अगर आप लेकर आये हो कोई पात्र लेकर आये हो कोई तामवेका पात्र लाये हो जो भी वस्तु आप नहीं लेकर आये हो उसका भी पूजन उसी दिन कर लेना चाहिए उसका भी पूजान का बड़ा किसान सुनकर बड़ा प्रसंद हुआ नरेंड रभू क्या माँ फिर मेरे घर में रहेगी भगवान करते हैं सुनो किसान ये लच्मी अगर आप धनवंतरी का पूजन करते हो धनतेरस का पूजन सुन्दर कार्तिक के महिने की कृष्ण पक्ष्छ की त्रियोदशी को अगर आप कर रहे हो तो ये लच्मी भले मेरे साथ बेकुंठ में जाकर रहे पर लच्मी का एक अंश तुमारे घर से कभी नहीं जाएगा वो सदा भी राजमान रहेगा ऐसी है माँ धनवंतरी की पूजन पूजन क्यों किया जाए क्यों धनते रस के दिन लेते क्यों पूजन करते क्यों पांच दिये जो भगवान के सामने रखे थे उसमें से एक दिया जिस अलमारी में जिस तीजोरी में तुमने लच्मी रखी है उसी अलमारी उसी तीजोरी के ऊपर उस दिये को रख दीजिए या उसके साइड में रख दीजिए चार दिये में से एक दिया मंदिर में रखिए एक दिया पानी के स्थान पर रखिए एक दिया तुलसी जी के क्यारे पर रखिए और एक दीप घर के हॉल में रखिए महराजे से पाँच दियों का इस्मरन करते हुए माता लच्मी का इसमर्ण करिए द्वार पर थोड़ा सा पीला चावल डाल कर अंदर की और प्रवेश करनी जिए बस ये पाँच दिवसी पूजन जो आप माता लच्मी की सुन्दर शिवलच्मी पूजन का इसमर्ण कर रहे थे वो आज विराम की ओर है आप सभी ने अपने अपने घरों में डीप माली का डीप उस्तों माता है